शुभम कुमार गुप्ता और अब देखना शुरू कर चुके हैं KD live BPSC. तो आज तारीख है 17 नवंबर, आज तारीख है 17 नवंबर, दिन है शुक्रवार। तो चलिए आज की शुरुआत करते हैं हम अपने प्रमुख खबरों के साथ। सबसे पहली जो खबर निकल के आ रही है जो यूएनएससी से है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से, और वो बार बार इस चीज़ का दलील दे रही है, बार बार इस चीज़ का रिक्वेस्ट कर रही है कि जो इसराइल और फ़लस्तीन में जो भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसके कारण जो गाजा पट्टी है वहाँ पे काफ़ी सारे सिविलियंस, काफ़ी सारे जो आप बच्चे देखेंगे, काफ़ी बच्चे हैं, काफ़ी सिविलियंस है, ओल्ड एज पीपल है, उनकी एक तरीके से हत्या हो जा रही है, उनकी मौत हो जा रही है, उसको रोकने की बात की गई है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ये डेथ टोल बढ़ते चले जा रहा है। अराउंड मोर देन हज़ारों, मोर देन थाउजेंड जो बच्चे हैं उनकी डेथ हो चुकी है। एक रिपोर्ट का मानना है कि हर दस में से दो या तीन जो है जिन, जिनकी मौत हो रही है वो बच्चे हैं। तो उसको लेकर के यूएनएससी ने फिर से एक कमीशन जारी किया, एक रिपोर्ट जारी किया है, फिर से बोला है कि आप इस चीज़ को थोड़ा रोकिए, ह्यूमैनिटेरियन पॉज लगाइए गाजा में। उसके बाद हम देखेंगे कि दिल्ली में कैसे nine big cats nine big cats है उनकी डेथ हो गई है दिल्ली जू में। हम समझेंगे कि जो बिग कैट स्पीसीज है इसके बारे में, बिग कैट स्पीसीज जो है इसके बारे में हम समझेंगे कि बिग कैट स्पीसीज आखिर है क्या। ठीक है, बिग कैट स्पीसीज के बारे में समझेंगे। हाल ही में आपने देखा होगा कि इंडिया में एक बहुत प्रमुख बिग कैट स्पीसीज को इंट्रोड्यूस किया गया था। अगर आपको नाम है तो आप उस बिग कैट स्पीसीज का नाम जो है कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और ये भी बता सकते हैं कि कौन से बोटानिक बायो जूलॉजिकल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में उसको इंट्रोड्यूस किया गया था और वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से स्टेट में भी है, इसको भी आप याद कर सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि चिकनगुनिया का जो है वो एक तरीके से वैक्सीन डेवलप हो गया है। जो वैक्सीन है चिकनगुनिया का उसको डेवलप कर लिया गया है। कैसे डेवलप किया गया, चिकनगुनिया होता कैसे है, हम आमतौर पे अपने घर में रह करके भी बिना वैक्सीन से इसे कैसे बच सकते हैं और कैसे ये जो चिकनगुनिया है ये इंडिया, एशिया के साथ साथ अलग और भी कॉन्टिनेंट्स जैसे अफ्रीका हो गया, आपका साउथ अमेरिका हो गया, इन सब जगहों पे कैसे फैल रहा था उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। एक और न्यूज़ जो है वो इंटरनेशनल रिलेशन से निकल के आ रही है, एक अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से निकल के आ रही है कि जो म्यांमार है उसने अपने राखीन स्टेट पे फिर से अटैक कर दिया है। इसके बारे में जानेंगे कि ये जो पूरा क्राइसिस है, रोहिंग्या क्राइसिस, जो आज से दो तीन साल पहले बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था, रोहिंग्या जो एथनिक ग्रुप है उनके बारे में थोड़ा सा जानकारी इकट्ठा कर लेंगे। अभी ये इतना रेलिवेंट नहीं है बट फिर भी हमको पता होना चाहिए कि जो रोहिंग्या क्राइसिस है वो आखिर है क्या, जो रोहिंग्या एथनिकल कम्युनिटी है वो आखिर है क्या, उसको हम देख लेंगे। उसके बाद एक आ, बहुत हम अच्छा न्यूज़ है उसको देखेंगे अभी सबसे लास्ट में कि जो क्रायोजेनिक अपर स्टेज, एक आपने देखा होगा कि चंद्रयान को लॉन्च करने में जो L M L V M three जो लॉन्चर का यूज़ किया गया था, जो रॉकेट लॉन्चर का यूज़ किया गया था, वो वापस से धरती में री एंटर हो चुका है। हालांकि ये कंट्रोल्ड वे में एंटर नहीं हुआ है। तो इस एल वी एम थ्री जो हमारा मार्क व्हीकल है इसके बारे में हम जानेंगे, इसमें कितने स्टेज ऑफ फ्यूल्स होते हैं, कैसे ये निकलता है, इसके बारे में कंप्लीट जो जानकारी है इसरो की वेबसाइट पर जाके हम समझेंगे, इसके बारे में अच्छे से जानकारी इकट्ठा करेंगे। फिर हम जो आखिरी इसके बाद का जो खबर है वो खबर क्या है, इसके बाद का खबर थोड़ा हमारे लिए बायलैटरल रिलेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि जब हम इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ते हैं तो जब हम इंटरनेशनल रिलेशन की बात करते हैं तो हम बहुत सारे कंट्रीज के बायलैटरल रिलेशन को भी पढ़ते हैं। यहाँ पे हम भारत और जो मालदीव्स है, बहुत फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, बहुत सारे भारतीय जाते हैं वहाँ पे, तो उसके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे वहाँ पे जो नए राष्ट्रपति इलेक्ट होकर आए हैं उनसे जो अब हमारा संबंध है, जो पुराने राष्ट्रपति थे उनसे वो कैसे बदल सकता है, क्या डायनामिक्स में चेंज हो सकता है। अब जो किरण रिजिजू हैं वहाँ पे गए हैं और उनके जो स्वेरिंग सेरेमनी है, मतलब एक तरीके से जब वो प्रेसिडेंट बनेंगे तो शपथ, जो शपथ ग्रहण समारोह होता है उसको वो अटेंड करने वाले हैं किरण रिजिजू। उसके बाद हम देखेंगे कि हम हाल में दो तीन दिन से पढ़ रहे हैं कि आरबीआई ये बोल रहा है कि हमने इन्फ्लेशन के दर को कंट्रोल तो कर लिया है, लेकिन जो फूड प्राइस का इंडेक्स है, जो फूड प्राइस जिस हिसाब से बढ़ रहा है उसको कंट्रोल कर पाना अभी थोड़ा मुश्किल है। उसके बारे में जानेंगे कि कैसे फूड प्राइस का दाम बढ़ जाना, फूड प्राइस कमोडिटीज मतलब आपका आटा, चावल, दाल, सब्जियां, इन सब के दाम बढ़ रहे हैं, उसके कारण जो इन्फ्लेशन है वो भी कहीं ना कहीं बढ़ सकता है। हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या होता है इसके बारे में हमने पहले भी पढ़ लिया है, बट आज हम कोशिश करेंगे कि हम हेडलाइन इन्फ्लेशन को फिर से समझें। आज इकोनॉमिक्स से रिलेटेड काफी ज्यादा न्यूज रहा है। इकोनॉमिक्स अगर न्यूज सेक्शन पे आप जाइएगा हिंदू के, तो इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, आपके आरबीआई से रिलेटेड, आरबीआई ने कुछ गाइडलाइंस इशू किए, इससे रिलेटेड दो तीन न्यूज रहा है, उसको हम अच्छे से समझेंगे। एक हमारे और आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज है। आप आए दिन देखिएगा कि भारतीय लोगों में ये टेंडेंसी बन गई है कि वो क्रेडिट पे कोई चीज़ लेना बहुत ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। कोई भी मोबाइल लेना है तो ईएमआई पे ले लेते हैं, इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेज ले रहे हैं तो ईएमआई पे ले लेते हैं। इससे रिलेटेड एक न्यूज़ आया है कि आरबीआई बोल रहा है कि अब अगर आप किसी को क्रेडिट दे रहे हैं, सर्टेन अमाउंट ऑफ क्रेडिट दे रहे हैं, बहुत तरह का क्रेडिट होता है, आपको पता है, सिक्योर्ड क्रेडिट होता है, अनसिक्योर्ड क्रेडिट होता है। तो जो भी अनसिक्योर्ड लोन है, जैसे आपका पर्सनल लोन वगैरह हो गया, कंज्यूमर अप्लायंस वाला लोन हो गया, उसमें बोला जा रहा है कि अब आपको बैंक को या फिर एनबीएफसी को थोड़ा और एक तरीके से स्ट्रिक्टनेस रखना होगा। मतलब अगर आप किसी को लोन दे रहे हैं तो आपके पास जो फंड्स है, जिस तरह का आप लोन दे रहे हैं, आपके पास अच्छे अमाउंट में बैकअप होना चाहिए। उस बैकअप को हम समझेंगे कि आखिर ये होता क्या है, कितना बैकअप आपके पास होना चाहिए। आरबीआई है जो बजाज फिनसर्व है, उनके दो ईएमआई अकाउंट्स, ईएमआई कार्ड उनका जो आता था उसको उन्होंने बैन कर दिया है। क्यों बैन किया उसके बारे में भी थोड़ा सा देख लेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ हो जाता है क्योंकि ये हमारे पॉकेट से रिलेटेड है और हमारा जो एक बाइंग प्रैक्टिस आजकल बनते चला जा रहा है ईएमआई से रिलेटेड, लोन्स पे रिलेटेड, कैसे हम डेब्ट ट्रैप में फंसते चले जा रहे हैं, इससे रिलेटेड एक जानकारी है। क्योंकि आरबीआई ने भी हमें एक तरीके से आगाज किया है कि हमें बहुत ज़्यादा क्रेडिट पर डिपेंडेंसी नहीं रखना चाहिए, क्योंकि बहुत बार क्या होता है आप लोन ले लेते हैं और डिफॉल्ट कर जाते हैं, इससे अंत में आपको भी परेशानी होती है और जिस इंस्टीट्यूशन ने आपको लोन प्रोवाइड किया है फिर वो आपको हरास करेगा बहुत गंदे तरीके से। आपने देखा होगा कि हाल में बीबीसी पे एक डॉक्यूमेंट्री भी आई थी जहां पे बहुत सारे ऐसे ऐप्स थे जिनके थ्रू आप लोन ले ले रहे थे, फिर वो आपका बहुत सारा पर्सनल डेटा जो है वो इकट्ठा कर ले रहे थे और फिर उसी डेटा जो आपका पर्सनल डेटा है उसको उन्होंने इकट्ठा कर लिया, उसके एवज में फिर आपको वो ब्लैकमेल कर रहे थे, आपसे इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लिए जा रहे थे। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए आरबीआई जो है बहुत स्ट्रिक्ट हो गया है बहुत सारे कंपनीज को और उन सारे कंपनीज को जिनको हम एनबीएफसी कहते हैं कि आप किस हिसाब से लोन इशू कर सकते हैं और अगर लोन इशू करना है तो आपके पास रिस्क वेटेज क्या होना चाहिए, इसके बारे में हम देखेंगे। एक और चीज़ है कि इंडिया ने अभी विंडफॉल टैक्स जो है क्रूड और डीजल पे, जो विंडफॉल टैक्स होता है इसको क्या क्या, क्या होता है विंडफॉल टैक्स, इसको समझेंगे। क्रूड और डीजल पे ही क्यों लगाया जाता है इसको समझेंगे। और हाल ही में क्या किया गया, भारत सरकार ने जो क्रूड है, जो कच्चे तेल है, कच्चा तेल जो हमारे यहाँ बाहर से आता है, उस पर विंडफॉल टैक्स को थोड़ा घटा दिया है। उससे क्या होगा, हो सकता है, ऐसा मैं जरूरी नहीं कह सकता, बट हो सकता है कि आए दिन में आपके पेट्रोल प्राइसेस उनमें थोड़ी कमी देखी जा सकती है, बट मैं इस चीज़ पर श्योर नहीं हूँ।
बस इत, मुझे इतना पता है कि जो विंडफॉल टैक्स है वो क्या होता है, उसको घटाया गया है, और विंडफॉल टैक्स क्यों लगाया जाता है, कब लगाया जाता है, क्या ये लगाना ठीक है, इसको भी हम थोड़ा सा देख लेंगे। लास्ट में एक हमारा बहुत प्रोमिनेंट एडिटोरियल था, अभी आप देखिएगा सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट में एक हियरिंग चल रही है इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के, है ना, एक इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर के हियरिंग चल रही है काफ़ी टाइम से, मतलब अराउंड एक हफ्ते हो चुके हैं इसके ऊपर। और सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट भी है वो भी अभी रिजर्व कर लिया, हालांकि उन्होंने अभी जजमेंट सुनाया नहीं है। तो थोड़ा हम समझेंगे इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में। एक इकोनॉमिक टाइम से बहुत अच्छी आर्टिकल आई थी, उसके थ्रू उस, उस पीडीएफ को भी मैं अपने साथ लेके आया हूँ। उस पीडीएफ के थ्रू हम समझेंगे कि आखिर इलेक्टोरल बॉन्ड होता क्या है, इसका यूज जो है क्यों किया जाता है, क्यों जो पार्टीज हैं वो इलेक्टोरल बॉन्ड को हटाने में वो बोल रही कि नहीं सर इलेक्टोरल बॉन्ड को हटाने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मतलब दिक्कत है, हम इसको हटाएंगे नहीं, हम इसको यूज में रखना चाहते हैं। और क्यों सुप्रीम कोर्ट बार बार ये कहना चाह रहा है कि नहीं यार ये थोड़ा सा जो कुछ जो बहुत सारे जो आ, क्या कहते हैं जिन्होंने पीएलआई दा, दा, दायर किया है, बहुत सारे ऐसे वकील हैं जिनका कहना है कि नहीं जो हमारा डेमोक्रेसी है, आरबीआई या फिर इलेक्शन कमीशन का भी कहीं कहीं कहना है कि जो हमारा डेमोक्रेसी है अगर इलेक्टोरल बॉन्ड का इसी तरीके से यूज होता रहा तो कहीं ना कहीं वो सही नहीं है हमारे डेमोक्रेसी के लिए, हमारे डेमोक्रेसी के फंक्शन के लिए। तो इसको भी हम समझेंगे। तो ये है आज के दिन की कुछ प्रमुख सुर्खियां जिसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको पता है कि bpsc 69 prelims का रिजल्ट आ चुका है और अब सब लोग, बहुत सारे लोग जो है वो मेंस की तैयारी में लग चुके होंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सब मेंस की तैयारी में ऑलरेडी लग चुके होंगे। तो मेंस की तैयारी से रिलेटेड हमने अपनी तरफ से आपको एक एस्से का डेमो लेक्चर प्रोवाइड किया था। किस चीज़ का? एस्से का डेमो लेक्चर प्रोवाइड किया था। अब वो डेमो लेक्चर जो है वो हमारे यूट्यूब चैनल पे है, आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हैं, आप उसको जाके देख सकते हैं। वो जो लेक्चर है अराउंड एक घंटे या एक घंटे पाँच या सात मिनट का होगा, मगर अगर आप उस लेक्चर को देखिएगा तो आप समझ पाइएगा कि जो एस्से है, जो निबंध है, उसका इवोल्यूशन कैसे हुआ, वो कहाँ से आ रहा है, मतलब उसकी पूरी हिस्ट्री को समझिएगा, उसका जो रेलेवेंस है वर्तमान समाज में, उसका सिग्निफिकेंस क्या है उसको आप समझिएगा, कैसे आप एस्से को लिख सकते हैं, कैसे आप एस्से को एनालाइज कर सकते हैं, डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं जो कि एस्से के पीछे हैं, ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी एग्जामिनेशन के लिए, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे मिलेंगी। तो आप उस वीडियो को जाके एक बार ज़रूर देखिए, आपको आइडिया मिल जाएगा कि आपको एस्से कैसे लिखना चाहिए, किसी टॉपिक को कैसे समझना चाहिए और क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या क्या इनपुट्स होती हैं जो आपको अपने एस्से में देना चाहिए। चलिए अब शुरुआत करते हैं अपने खबर की तरफ। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि हम आए दिन, अगर आप एक दिन गैप करके भी देखिएगा तो हम कहीं ना कहीं इसराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट के बारे में पढ़ रहे हैं। क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि जो कॉन्फ्लिक्ट है किसी दो देश के बीच में, वहाँ की जो आम नागरिक है उनको काफ़ी ज़्यादा क्षति हो रही है, उनको काफ़ी ज़्यादा मुसीबतों का सामना पड़ रहा पड़ रहा है। बहुत सारे नवजात बच्चे हैं, अगर आप देखिएगा तो जो पैलेस्टीन का हॉस्पिटल है वहाँ पर बहुत सारे बच्चे, उनकी डेथ हो जा पा रही है। और इससे क्या हो रहा है कि जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उसके कारण हो क्या रहा है, उसके कारण सबसे बड़ा दिक्कत हो रहा है जो जो सप्लाईज है, जो ह्यूमैनिटेरियन सप्लाईज है, जो इमरजेंसी सप्लाईज है, वो कहीं ना कहीं फ़िलिस्तीन को नहीं पहुंच पा रहा है। इमरजेंसी मेडिकल इक्विपमेंट्स हो गए, राशन का सामान हो गया, बहुत सारी चीज़ें जो है वहाँ पे नहीं नहीं पहुंच पा रही हैं टाइम पे, जिसके कारण आप देखिएगा काफ़ी ज़्यादा जान माल का नुकसान हो रहा है। बहुत सारे बिल्डिंग्स, क्योंकि इसराइल लगातार बॉम्बिंग किए जा रहा है यहाँ पे फ़लस्तीन पे, गाजा स्ट्रिप में, उसके कारण देखिएगा आम नागरिक को बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। यहाँ पे एक चीज़ समझने के लिए यह भी है कि जो इंटरनेशनल जो भी प्लेटफॉर्म्स है वो कहीं ना कहीं इसराइल को कंडेम कर रहे हैं कि भाई आप जो कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं सही नहीं है, अब इस पर रोक लगा देना चाहिए। बट यहाँ पे भी देखिएगा जो यूएनएससी है इसने ये तो कह दिया कि भाई आपको एक तरीके से कंट्रोल करना पड़ेगा, अब आपको रोक लगाना पड़ेगा, ह्यूमैनिटेरियन पॉज लगाना पड़ेगा जो भी आप कर रहे हैं गाजा स्ट्रिप में। लेकिन इसी रिपोर्ट में आप देखिएगा कि उन्होंने, हमास ने भी इसराइल के अराउंड एक हज़ार बंधक को, एक हज़ार लोगों को बंधक बना के रखा है, बट उसका कंडेमनेशन नहीं किया। ये कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो जाता है। इसराइल भी कहता है कि ठीक है, आप हमें एक तरीके से क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि हम सिविल लिबर्टीज जो होता है, जो ह्यूमन राइट होता है उसका उल्लंघन कर रहे हैं, बट आप हमास को क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं, वो भी इस रिपोर्ट में निकल के आ रहा है। तो चलिए इस रिपोर्ट को थोड़ा ध्यान से देखते हैं, इसको समझते हैं कि आखिर इस रिपोर्ट में क्या बात की गई है, कौन सा ऐसा कंट्री है जिसने इस रिपोर्ट को इंट्रोड्यूस किया था, जो बड़े हमारे बड़े नेशन है जैसे यूनाइटेड किंगडम, यूएसए, रशिया, इनका क्या रुख रहा है इस रिपोर्ट पे, थोड़ा पढ़ते हैं और समझते हैं। तो सबसे पहले आप समझिए कि जो यूनाइटेड नेशन का सिक्योरिटी काउंसिल है उसने बोला है कि भाई अब हमको, क्योंकि आपने देखा होगा कि बहुत टाइम से सिक्योरिटी काउंसिल अलग अलग तरह के बिल, अलग अलग तरह का रेजोल्यूशन लेके आ रहा है और ये डिमांड कर रहा है इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म से कि आप आइए और इस पर अपना अपनी बात रखिए। अगर आप उसको नहीं भी रोकना चाहते हैं, भारत ने भी आपने पढ़ा होगा दो दिन पहले, उसने कहा था कि नहीं ठीक है, जो भी हो रहा है एटलीस्ट आपको इतना करना चाहिए कि जो भी इमरजेंसी सप्लाईज है उनको जाने के लिए आपको पैसेज दे देना चाहिए। इससे रिलेटेड हम न्यूज़ आगे पढ़ते हैं। तो उन्होंने कहा है एक्सटेंडेड ह्यूमैनिटेरियन पॉज लगाने के लिए, एक पॉज जो है वहां पे लगाइए गाजा स्ट्रिप में, और पहली बार कंप्लीटली जो होता है वो सामने से आके उन्होंने यूएन ने कहा है कि अब आपको लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये कॉन्फ्लिक्ट जो है बहुत लंबे टाइम से चल रहा है, अराउंड एक मंथ होने को है और ये चीज़ कंप्लीट चली जा रहा है। और हमास को भी कहा गया है कि जो हॉस्टेजेस आपने रखे हैं इसराइल के, उसको भी आप रिलीज कर दीजिए। रिजोल्यूशन जो है वो माल्टा, माल्टा एक यूरोपियन कंट्री है, उसके द्वारा पास किया गया है, जिसके फेवर में, मतलब यूएन में जब कोई रिजोल्यूशन पास किया जाता है या फिर आप देखिएगा जनरली कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन जहाँ पे बहुत सारे लोग आके बैठे हैं तो क्या होता है, एक रिजोल्यूशन पास किया जाता है, जो बाकी सदस्य देश होंगे वो या तो उसके फेवर में वोट करेंगे या उसके अगेंस्ट में वोट करेंगे। तो अगर जो फेवर में वोट कर रहे हैं तो कितने वोट फेवर में पड़े हैं उसके बारे में आप देख लीजिए। तो टोटल बारह वोट जो है वो फेवर में पड़े हैं कि भाई अब है अर्जेंट और एक्सटेंडेड ह्यूमैनिटेरियन पॉज आपको लगाना पड़ेगा कॉरिडोर में through out the Gaza strip, क्योंकि काफी लंबे समय तक ये जो तनाव है वो खिंचता चला गया है और इसके कारण लोगों की जो जान माल के नुकसान है वो बहुत ज्यादा हो रहा है और जो सप्लाईज है, जो इमरजेंसी सप्लाईज है वो अब आम लोगों तक पहुंचना ही चाहिए। इससे रिलेटेड क्या है तो यूनाइटेड स्टेट्स, यूके और रशिया वोट करने से उन्होंने मना कर दिया। तो एक ऑप्शन आपके पास ये भी हो सकता है, या तो आप फेवर में वोट कर सकते हैं, या तो आप अगेंस्ट में वोट कर सकते हैं, या तो आप वोट ही नहीं कर सकते। तो इन तीनों ने वोट नहीं किया। उसके बाद इस रिजोल्यूशन में ये भी पूछा गया कि भाई कितना दिन लगेगा और ये जो सिचुएशन चल रहा है वो और कितने लंबे दिन तक खींचेगा, क्या इसको रोका नहीं जा सकता, क्या इसका अंत नहीं किया जा सकता। ये सवाल भी एक तरीके से पूछा गया है कि अभी आप इसको कितने दिन तक खींचने वाले हैं, ठीक है। ये सारी बातें इस रिपोर्ट में की गई हैं जो यूएनएससी के द्वारा पास किया गया है। तो इसराइल फलस्तीन जो भी युद्ध चल रहा है, जो भी कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, इस पर आप अपनी नज़र बनाए रखिएगा। ये बहुत तरीके से आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको जियो पॉलिटिक्स समझने में हेल्प करेगा कि कैसे एक छोटा सा कंट्री जो इसराइल है उसके खिलाफ इतने बड़े बड़े अरब कंट्रीज बोल नहीं पा रहे हैं। यूएसए, यूके जो आमतौर पे कहीं ना कहीं अपना मध्यस्थता करने के लिए पहुंच जाते हैं दो कंट्री के बीच में, अगर भारत <clears throat> Pakistan के बीच में युद्ध हो तो सारी कंट्रियां बोलना शुरू कर देती हैं, बट इसराइल के अगेंस्ट कोई कुछ नहीं बोल पाता है। क्या है उसके पीछे का रीजन, इस पर नजर बनाए रखिएगा। बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स हैं जो छप रहे हैं, कहीं ना कहीं वो कुछ लोग इसराइल को कंडेम कर रहे हैं कि जो भी हो रहा है वो गलत हो रहा है, कुछ लोग फलस्तीन वाले लोगों को बोल रहे हैं कि आप हमास को सपोर्ट क्यों कर रहे हैं, आप भी हमास को क्रिटिसाइज कीजिए। अलग अलग पक्ष हैं, बट दुख की बात यह है कि उन सब के बीच में जो आम नागरिक है जिनका हो सकता है इन सारी चीज़ों से कोई लेना देना नहीं हो, उनकी मौत हो रही है। तो अब इसको रोकना चाहिए। अब हम देखते हैं कि ये चीज़ें कब रुकती हैं। चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले खबर की तरफ। जो अगला खबर हमारा निकल के आ रहा है ये थोड़ा दुखद खबर है। आप देखिएगा कि दिल्ली में जो जूलॉजिकल पार्क है, जो जूलॉजिकल गार्डन है, वहाँ पे तीन साल में nine big cats, nine big cats मतलब बिल्लियों की प्रजाति होती है जिन्हें हम बिग कैट्स कहते हैं, जिनमें आपके टाइगर आ जाते हैं, लायन आ जाते हैं, जैगुआर, लेपर्ड, प्यूमा, चीता, ये सारे लोग आ जाते हैं। इनका डेथ हो रहा है कितने, फिलहाल नौ, जो नौ जो बड़ी प्रजातियां हैं बिल्लियों की उनकी डेथ हो गई है। चलो देख लेते हैं इस रिपोर्ट को। तो कंसर्न राइज हुआ है कहाँ पे, दिल्ली के जूलॉजिकल गार्डन में। क्यों कंसर्न राइज हुआ है, आखिर ये संवेदना का विषय क्यों है, चिंता के विषय क्यों है, इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो नाइन बिग कैट्स जो है, जैसे कि व्हाइट टाइगर, लायंस, उनकी मौत हो गई है जूलॉजिकल पार्क में। अब ये जो रिपोर्ट है कितने लोगों की डेथ हुई है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। आपके लिए इंपॉर्टेंट ये है, आपको ये समझना चाहिए कि बिग कैट जो फैमिली स्पीशीज होती हैं उनमें कौन कौन से जानवर आते हैं और उनका प्रेजेंट स्टेटस क्या है। अगर आपको ये पता चल जाएगा, क्योंकि एग्जामिनेशन में इससे सवाल पूछा जा सकता है कि जो बिग कैट स्पीसीज है उनका आप नाम बताइए। हालांकि इनके बारे में और डिटेल अगर आप जानना चाहें तो पढ़ सकते हैं, भारत के कौन कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में कौन कौन से बिग कैट स्पीसीज पाए जाते हैं, अभी कहाँ से चीता को लाया गया था, कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में उसे छोड़ा गया था। प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में इसको मेंशन कीजिएगा। मैं हमेशा कहता हूँ कि कॉमेंट सेक्शन को आप जितना एंगेजिंग रखिएगा वो उतना ज़्यादा फायदेमंद होगा आपके लिए। हमारे लिए तो चलिए होगा ही होगा, जाहिर सी बात है कि हमारे लिए होगा, बट वो आपके लिए भी उतना फायदेमंद होगा। तो प्लीज़ इस सवाल का आंसर कीजिएगा कि हाल ही में भारत में कौन से देश से कौन सा बिग कैट स्पीशीज लाया गया था और कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में उसे छोड़ा गया था। ये तीन सवाल हैं आपके पास। पहला, बिग कैट स्पीशीज का आपको नाम बताना है। दूसरा, कौन से कंट्री से उसे लाया गया था, और तीसरा, कौन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में उसे छोड़ा गया था। ये तीन सवाल है आज आपके लिए। आप इसको कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। मैं ऐसा कोशिश करूंगा कि जो भी सवाल मैं आपसे आज पूछ रहा हूं इसका आंसर अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूं, ताकि आप टेलीग्राम चैनल पर जब ज्वाइन करेंगे तो आपको कुछ चीजें काम की मिलती रहेंगी। तो चलिए हम एक बार देख लेते हैं जो बिग कैट स्पीसीज हैं फिलहाल, जो जिनकी बात हम यहाँ पे कर रहे थे उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो सबसे पहले Asiatic lion, Asiatic Asiatic lion के बारे में आपने सुना ही होगा। इसका नाम है पैंथेरा लियो परसिकिया इस, इस ये जो है इंडेंजर्ड स्पीसीज में आता है, मतलब अगर आईयूसीएन का आप एक तरीके से रेटिंग देखिएगा, आईयूसीएन का कैटेगराइजेशन देखिएगा, जहाँ पे वो अलग अलग जानवरों को कैटेगराइज करते हैं, कौन से वल्नरेबल है, कौन से इंडेंजर्ड है, कौन से क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, तो ये जो है वो इंडेंजर्ड में आता है। बंगाल टाइगर वो भी इंडेंजर्ड में आता है, और व्हाइट टाइगर, क्योंकि व्हाइट टाइगर एक कोई अलग स्पीसीज नहीं है, वो बंगाल टाइगर का ही सब वेरिएंट है, बस कलर अलग है। मतलब जो व्हाइट टाइगर होता है वो बंगाल टाइगर ही होता है, बट उसका कलर अलग होता है, तो वो भी, उसका भी साइंटिफिक नेम जो है वो सेम ही है और कोई स्पेसिफिक क्लासिफिकेशन नहीं किया गया है। बाकी जो हमारे स्पीशीज है, जैसे कि आपका अफ्रीकन लॉइन हो गया, लेपर्ड हो गया, चीता हो गया, जैगुआर हो गया, स्नो लेपर्ड हो गया, इन सब के बारे में मैंने ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे दिया है। इस पीडीएफ को खोलिए, एटलीस्ट इसको एक बार दो बार पढ़िए, दोबारा इस वीडियो को देखिए ताकि आपको चीज़ें अच्छे तरीके से याद हो जाए। हो सकता है तो खुद से कुछ क्वेश्चंस बना लीजिए, उस क्वेश्चंस के आंसर कीजिए ताकि आपको चीज़ें बहुत देर तक आपके दिमाग में रहें और आप उस चीज़ को याद रख सकें। तो ये था मामला नाइन बिग कैट स्पीसीज का। इससे रिलेटेड अगर और कोई न्यूज़ आता है तो हम जरूर डिस्कस करेंगे। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर है। आपको पता होगा दिल्ली में या फिर अलग नॉर्दर्न स्टेट्स में जब भी बारिश का मौसम खत्म होता है, सितंबर अक्टूबर नवंबर का महीना आता है। अभी हाल में कुछ दिन पहले हमने पढ़ा था डेंगू के बारे में, मलेरिया के बारे में, आज हम पढ़ने वाले हैं चिकनगुनिया के बारे में। तो ये सारे जो डिजीजेस होते हैं वाटर बोर्न डिजीजेस होते हैं, मतलब कि अगर कहीं पे पानी इकट्ठा हो गया, सपोज कीजिए कहीं पे पानी इकट्ठा हो गया, पानी में क्या हो जाता है, मच्छर मच्छर पनपने लगते हैं और उन्हीं मच्छरों से जो है ये चिकनगुनिया, ये ये डिजीज जो है वो स्प्रेड होने लगता है, फैलता है। और ये ग्लोबल हेल्थ कंसर्न है, मतलब ये सिर्फ भारत के लिए नहीं है, ये विश्विक मतलब वैश्विक स्तर पर एक कंसर्न है, क्योंकि ये दुनिया में बहुत तेजी से फैल रहा है। वायरल इन्फेक्शन है, वायरस के थ्रू होता है, चिकनगुनिया वायरस जिसका नाम है सी एच आई के वी। और इससे होता क्या, अगर आपको चिकनगुनिया हो गया होगा, क्योंकि मुझे लगता है अगर आप लोग दिल्ली या उत्तर प्रदेश के इलाके में रहते हैं, बिहार के इलाके में रहते हैं, तो कहीं ना कहीं ये जो बीमारी है इसकी होने की जो चांसेस है वो थोड़ी ज़्यादा हो जाती है। तो इसमें क्या होता है, सीवियर जॉइंट पेन होता है, आपके जो जॉइंट है, जैसे आपके लेग्स हो गए, जो आपके आर्म्स हो गए, वहाँ पे बहुत दर्द होता है, आप चल नहीं पाइएगा ठीक तरीके से, ये सारी चीज़ें होने लगती हैं। और जो बुखार है वो तो टूटता ही नहीं है, बहुत टाइम तक बुखार रह जाता है। और होता क्यों है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो एडिस इजिप्टी और एडिस एल्बोपिक्टस, ये दो मच्छरों की प्रजाति हैं। क्या प्रजाति है भाई? तो एडिस इजिप्टी और एडिस एल्बोपिक्टस, ये जो मच्छरों की प्रजाति हैं, इनके द्वारा ही जो है ये जो चिकनगुनिया है वो फैलता है। कहाँ कहाँ फैला हुआ है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, इंट्रो में ही बता दिया था। अफ्रीका देख लीजिए, एशिया, अमेरिका, यहाँ सब, इन सब कंट्रीज में चिकनगुनिया जो है वो फैला हुआ है और बहुत तेजी से फैल रहा है। ये नहीं कि बहुत तेजी से फैल रहा है, केसेस जो है बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं। और 2004 से अगर आप देख लीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है 2004 से जो फ्रीक्वेंसी है आउटब्रेक्स की वो बढ़ते ही जा रही है ग्लोबली। अब इससे बचने के लिए जो है वैक्सीन का डेवलपमेंट किया गया है, वैक्सीन बनाया गया है और उस वैक्सीन के बारे में भी हमें जानना जरूरी है। हालांकि अगर आप देखिएगा तो उसका कोई वैसा क्योर नहीं है। अगर आपको चिकनगुनिया हो गया तो बेसिकली आपको बोला जाएगा कि अपने डाइट में इंप्रूवमेंट लाइए, आराम कीजिए, अपने इम्यून सिस्टम को बढ़ाने की कोशिश कीजिए, इन सब चीज़ों के बारे में आपको बताया जाएगा। और अगर आप ठीक भी हो जाते हैं तो काफ़ी लंबे टाइम तक, छः महीने साल भर तक हो सकता है कि आपके जॉइंट्स में दर्द रहे। एज ऑफ now कोई क्योर नहीं है चिकनगुनिया का। आपको बस इसी चीज़ पर फोकस करना है कि आप अपने इम्यूनिटी सिस्टम को कैसे बढ़ा सकते हैं, तभी आपको रिलीफ मिलेगा। लंबे समय तक हो सकता है आपको दर्द रहे, रह रह के वापस बुखार आ सकती है। कैसे बच सकते हैं इससे? तो आप कोशिश कीजिए कि कैसे भी करके अपने आसपास मच्छरों को इकट्ठा ना होने दें। अगर आपके घर, घर, घर के आसपास कोई ऐसा जगह है जहां पानी इकट्ठा हो रहा है तो कोशिश कीजिए कि उस पानी की जगह को आप ढक के रखिए, या पानी जब भी इकट्ठा हो रहा है तो आप उस स्पेस को खाली कर दीजिए। ये सारी चीज़ों को आप कर सकते हैं। मॉस्किटो ब्रीडिंग को जितना ज़्यादा अगर आप रोकिएगा उतना ज़्यादा आप सुरक्षित रहिएगा। अब ये तो हुई कि आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं वैक्सीन के बारे में, क्योंकि वैक्सीन तो बन चुका है। तो वैक्सीन का नाम है I X C H I Q. ऐसा लग रहा है कोई कैप्चा है जो हम अगर कोई बहुत सारे वेबसाइट पे आप देखिएगा तो हमें कैप्चा I R C T C के वेबसाइट में भरना पड़ता है, क्या पता ये कैप्चा का नाम लग रहा है, बट ये एक वैक्सीन का नाम है जिसको अप्रूव कर दिया गया है चिकनगुनिया के लिए। और ये सिंगल मसल इंजेक्टेड हो जाए, मतलब इसको आपके मसल में इंजेक्ट कर दिया जाएगा। और बेसिकली जो होता है वैक्सीन क्या होता है इसके बारे में मैं थोड़ा सा बता दूं आपको। कोई भी वैक्सीन होता है उसमें क्या किया जाता है, कोई वायरस होता है, जैसे चिकनगुनिया के लिए जो वायरस है जो मैंने आपको बताया सी एच I के वी जो वायरस है, इसका एक माइल्ड फॉर्म, मतलब वायरस है बहुत स्ट्रांग है तभी तो आपके बॉडी में जाकर के आपको इस तरह से इन्फेक्ट कर दे रहा है। तो इसका एक माइल्ड फॉर्म मान के चलिए, इसका एक माइल्ड फॉर्म जो है, माइल्ड फॉर्म, माइल्ड वायरस जो है, जो इतना ताकतवर नहीं होगा, ये आपके बॉडी में क्या किया जाता है, इंजेक्ट कर दिया जाता है, ये आपके बॉडी में इंजेक्ट कर दिया जाता है। अब जैसे ही इसको, क्योंकि ये ज़्यादा ताकतवर तो है नहीं, तो हमारा जो इम्यून सिस्टम है, जो हमारे ब्लड सेल्स हैं, जिसको हम वो क्या करते हैं, इससे लड़ना शुरू कर देते हैं, डब्ल्यू बी सी से लड़ना शुरू कर देते हैं और एक तरीके से एंटीबॉडीज बना लेते हैं इस वायरस के, इस माइल्ड वायरस के खिलाफ भी एक एंटीबॉडी बना लेते हैं। जैसे मान के चलिए अगर परीक्षा में कोई सवाल आ रहा है, उसके जवाब आपने पहले ही देख लिए, आपका बेसिक आंसर आपका रेडी है। अब एग्जामिनेशन में अगर टफ क्वेश्चन भी आ गया तो आप उस बेसिक आंसर को एनहांस करके अपना एक अच्छा आंसर फ्रेम कर सकते हैं। ठीक उसी तरीके से क्या होगा कि जब जो माइल्ड वायरस की जगह अगर ओरिजिनल वायरस चला गया, सी एच I के वी जो वायरस है वो आपके बॉडी में चला गया, तो फिर क्या होगा, ये जो आपने एंटीबॉडी आपके बॉडी ने डेवलप किया था वो इस वायरस को मार भगाएगा। और ठीक इसी तरीके से कोई भी वैक्सीन जो है, बेसिक प्रिंसिपल उसका यही होता है, आपने कोविड नाइन्टीन में भी देखा होगा। तो जो हम बेसिक प्रिंसिपल यूज करते हैं वायरस को बनाने में, वो यही यूज करते हैं। कैसे, अब ये जो है बहुत सारा रिस्पॉन्स डेटा मिला था यूएन, मतलब इसको अप्रूव करने से पहले आपको पता है किसी भी वायरस को जब अप्रूव करते हैं तो एक होलिस्टिक स्टडी किया जाता है, उसके बारे में बहुत सारी जानकारी इकट्ठा की जाती है। तो किसने जानकारी इकट्ठा की है, तो यूएस क्लिनिकल स्टडी ने जानकारी इकट्ठा की है। बहुत सारे लोगों पे, जैसे दो हज़ार दो सौ छियासठ लोगों को वैक्सीन दिया गया, उन पे देखा गया कि भाई कैसा उनका, मतलब कभी भी आप देखिएगा जब आपने कोविड का भी वैक्सीन लिया होगा तो क्या होता है, कोविड के वैक्सीन लेने के बाद भी आप ये चीज़ नोटिस कीजिएगा कि आपको थोड़ा बहुत बुखार रहा होगा, हो सकता है आपके जॉइंट्स में दर्द रहा होगा। तो ठीक इसी तरीके से इस वायरस, मतलब इस वैक्सीन को लेने के बाद भी लोगों पर उसका प्रभाव क्या रहा, किसको दर्द रहा नहीं रहा, इन सब चीज़ों को नोटिस किया गया और फाइनली इसको जो है अप्रूव कर दिया गया है कि ठीक है आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दैट मीन्स चिकनगुनिया का आपको वैक्सीन अवेलेबल है। चलिए अब हम बात करने वाले थे म्यांमार मिलिट्री शेल जो कि राखीने टाउन में है। मिलिट्री शेल का मतलब क्या हो गया, थोड़ा बहुत आपका बम्बार्डिंग हो गया, क्योंकि म्यांमार हमारा एक पड़ोसी देश भी है। एक और एग्जामिनेशन से सवाल, भारत, इसका जो पहला नाम क्या था, बर्मा था, आपको पता ही होगा इसके बारे में, आपने अगर इतिहास पढ़ा है, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा है तो आपको पता होगा म्यांमार को बर्मा के नाम से भी जानते थे। आपको कमेंट सेक्शन में ये बताना है कि भारत और बर्मा को अलग कब कर दिया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, बहुत सारे एग्जामिनेशन में पूछा गया है और हमें ये पता होना चाहिए क्योंकि इस साल दो तीन चीजें हुई थी। भारत और बर्मा तो अलग हुआ ही था, बट इस साल और भी दो तीन चीजें हुई थी, उसी साल का नाम आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए थोड़ा देखते हैं म्यांमार मिलिट्री के बारे में क्या हुआ। तो जो वेस्टर्न, ये आपका टाइम, ये जो आप, ये जो आप ग्रीन रंग का यहाँ पे चीज देख रहे हैं, ये आपका रखीने टाउन है, यहीं पे आपका टाउन है, यहीं पे अटैक किया गया। अटैक क्यों किया गया? यहाँ पे एक अराकन आर्मी करके एक जो ग्रुप है लोगों का, वो बेसिकली उन्होंने म्यांमार के फोर्सेस जो होते हैं उन पर अटैक कर दिया, तो उन्हीं को रिटेलिएट करने के लिए म्यांमार ने फिर यहाँ पे अटैक कर दिया। तो ये आपके एग्जामिनेशन के लिए आपसे ये नहीं पूछा जाएगा कि किसने किसको कहाँ पे अटैक किया जाएगा। आपसे इस स्टेट के बारे में पूछा जा सकता है कि अगर ये जो स्टेट है वो म्यांमार के कौन से एरिया में बिलोंग करता है, अगर वो बे ऑफ बंगाल से लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है। वो देखिए, अगर आप देखिएगा जो रोहिंग्या क्राइसिस हुआ था, जब लोग यहाँ से भाग रहे थे तो काफ़ी ज़्यादा लोग बांग्लादेश चले गए थे, बहुत सारे लोग भारत में आ गए थे, असम में आ गए थे और नीचे जो आपके नॉर्दर्न स्टेट्स है वहाँ पे आ गए थे। तो ये जो क्राइसिस हुआ था ये तब से चल रहा है और ये बहुत पुराना क्राइसिस है, ये कोई नया क्राइसिस नहीं है। ये क्राइसिस कब से है, आइए इसके बारे में देख लेते हैं। तो जो रोहिंग्या पीपल हैं, काफ़ी ज़्यादा वायलेंस उनको झेलना पड़ा है म्यांमार में। क्यों झेलना पड़ा है म्यांमार? उसके सबसे बड़ा रीज़न ये है कि उनको सिटीजनशिप 1982 से मिला ही नहीं है, उनको सिटीजनशिप ही नहीं मिला। वो वहाँ पे रह तो रहे हैं बट उनको वहाँ पे जो फुल फ्लेज सिटीजनशिप होता है म्यांमार का वो नहीं मिला है। और 1990 से ही जो रोहिंग्या कम्युनिटी है उसको बहुत बार वायलेंस का सामना करना पड़ रहा है म्यांमार में, और अलग अलग तरीके से अलग अलग जगहों पे उनको अपने कंट्री को छोड़ के भागना पड़ रहा है। ऐसा माना जाता है कि सबसे ज़्यादा अगर किसी कम्युनिटी को इथनिकली डिस्प्लेस किया गया है इधर तो वो रोहिंग्या कम्युनिटी है। अराउंड आप देख लीजिए सात लाख बयालीस हज़ार रोहिंग्या है, उनको एक जगह से दूसरे जगह, मतलब अपने खुद के कंट्री को छोड़ के अलग अलग देशों में जाना पड़ रहा है। कौन कौन से कंट्री है? तो यहाँ से देखिए कुछ लोग मलेशिया चले गए, कुछ लोग बांग्लादेश चले गए, कुछ लोग त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर चले गए। तो यहाँ से जो है फ्लाइट हो रहा है, कुछ लोग थाईलैंड चले गए, तो <clears throat> थाईलैंड से कुछ लोग अंडमान आ गए, श्रीलंका आ गए, क्योंकि अपने कंट्री में उनको मास प्रोसिक्यूशन का सामना करना पड़ रहा है, उनका उनको रहने नहीं दिया जा रहा है एक तरीके से। इसीलिए क्या हो रहा है, म्यांमार के जो रोहिंग्या कम्युनिटी है उनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर किया जा रहा है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं जो हम बात कर रहे थे कि जो क्रायोजेनिक अपर स्टेज LVM3 था, जो इंजन था हमारा LVM3, वो एक तरीके से अर्थ के एटमॉस्फेयर में वो वापस आ चुका है। हालांकि ये कंट्रोल्ड नहीं था, ये कंट्रोल्ड नहीं था, लेकिन वो वापस आ चुका है। इसी ने चंद्रयान को लॉन्च कराने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया था। इसके बारे में थोड़ा सा स्पेसिफिकेशन है वो हम जान लेते हैं। ये आपका दिखने में कुछ इस तरीके से दिखता है, ये आपका रॉकेट है, कुछ इस तरीके से दिखता है। हाइट इसकी 43.5 मीटर है। आपसे हाइट वगैरह नहीं पूछा जाएगा, बट हाँ टेक्निकल स्पेसिफिकेशन पूछा जा सकता है कि ये कहाँ पे जा करके क्या करती है। तो अगर आप देखिएगा तो ये चार टन मतलब फोर टन के आसपास जो लोड है उसको कैरी कर सकती है और जो जियोसिंक्रोनस अर्थ का ऑर्बिट है, वैसा ऑर्बिट जिसको जियोसिंक्रोनस कहते हैं, वहां पे जाके चीज़ों को एक तरीके से ट्रांसफर कर सकती है। और ये लो अर्थ ऑर्बिट होता है, मतलब अर्थ के आप ग्राउंड से देखिएगा तो अराउंड 600 किलोमीटर ऊपर तक ये चीज़ों को ट्रांसफर कर सकती है। इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे? इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप देख लीजिएगा यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अपर स्टेज इंजन, मतलब जो उसके स्टेजेस होते हैं, कितने तरह के, तीन तरह के स्टेजेस होते हैं, उन स्टेजेस को जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये एग्जामिनेशन में क्योंकि सवाल आ चुका है कि जो अपर स्टेज होता है वो क्रायोजेनिक होता है, लिक्विड होता है, सॉलिड, क्योंकि अगर आप देखिएगा तो जो भी एयरक्राफ्ट होता है इस तरीके से, जो भी जो लॉन्चर्स होते हैं उसमें जो इंजन्स होते हैं वो नॉर्मल पेट्रोल डीजल से तो चलेंगे नहीं, जाहिर सी बात है। उसमें अलग तरीके के फ्यूल यूज़ किए जाते हैं, सॉलिड फ्यूल यूज़ किए जाते हैं, लिक्विड फ्यूल यूज़ किया जाता है, हाइड्रोजन यूज़ किया जाता है, उसके बारे में हमें जानना है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए क्रायोजेनिक अपर स्टेज, जो जो अपर का स्टेज है वो क्रायोजेनिक है और इंडिया का सबसे बड़ा क्रायोजेनिक इंजन है, आपको याद करना है। और ये लिक्विड प्रपल्शन सिस्टम के द्वारा बनाया गया है। इसका हाइट 13.5 मीटर है, डायमीटर आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बट हाँ आपको याद करना पड़ेगा जो अपर स्टेज है वो आपका क्रायोजेनिक अपर स्टेज इंजन है। अगर आप इस इंजन की बात कर रहे हैं, कौन से इंजन की बात कर रहे हैं, तो इस इंजन की बात कर रहे हैं एल वी एम थ्री अगर हम इंजन की बात कर रहे हैं तो इसका जो अपर स्टेज है वो क्रायोजेनिक है। उसके बाद बात कर लेते हैं तो जो सेकंड स्टेज है एक तरीके से वो सॉलिड वहाँ पे रॉकेट बूस्टर्स है, जहाँ पे S two hundred solid rocket boosters का यूज़ किया जाता है। और जो कोर स्टेज है, तीन स्टेजेस आपने देख लिया, एक है क्रायोजेनिक, दूसरा है सॉलिड रॉकेट और तीसरा है कोर, वो है लिक्विड स्टेज। वहां पे L one one zero liquid stage engine है जिसको विकास इंजन प्रोपेल करते हैं। इसका हाइट डायमेंशन आपको जरूरत नहीं है जानने की, आप ये चीज़ जान लीजिएगा कि ये जो है लोअर अर्थ ऑर्बिट यानी अर्थ से अगर ये आपका अर्थ सरफेस है तो अराउंड 600 किलोमीटर तक पेलोड को कैरी कर सकती है। इसमें तीन स्टेज के इंजन होते हैं। पहला अगर आप देख लीजिए जो सबसे अपर है उसको क्रायोजेनिक कहते हैं। दूसरा अगर आप देख लीजिए तो सॉलिड रॉकेट प्रोपल्शन है, सॉलिड रॉकेट। और अगर तीसरा आप देख लीजिएगा तो वो कोर स्टेज है। तीसरा जो कोर स्टेज है वो एक सी बेसिकली वो लिक्विड है। तो ये तीन चीज़ आप याद रखिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंजन का नाम याद रख लीजिएगा, इंजन का काम क्या है ये याद रख लीजिएगा, चंद्रयान को लॉन्च करने में इसका यूज़ किया गया था ये याद रख लीजिएगा, और ये जो तीन स्टेजेस हैं इसको याद रख लीजिएगा। ये एक छोटा सा न्यूज़ था, एक छोटा सा आर्टिकल था हमारे पेपर में, कहीं साइड में चिपका हुआ था, मैंने सोचा इसको थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि जो डिटेल में है हमारे एक तरीके से जो रिसर्चेज हैं हाँ, उससे रिलेटेड सवाल हमारे एग्जामिनेशन में आते रहता है। जो साइंस एंड टेक का टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, लोग जनरली पढ़ते नहीं है या फिर आप कह लीजिए थोड़ा इग्नोर कर देते हैं, लास्ट मोमेंट पर पढ़ते हैं। तो मुझे लगा अगर इस तरह से साइंस एंड टेक का कोई छोटा छोटा टॉपिक आता रहेगा तो उसके स्टैटिक पोर्शन को हम साथ में रिवाइज करते रहेंगे। अगला जो टॉपिक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एक छोटा सा टॉपिक है, हालांकि ये टॉपिक सिर्फ पर्सन इन न्यूज़ के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट हो सकता है।
हुआ क्या है, मालदीव्स में नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए, बट इसका भारत के जो आप देखिएगा अंतर्राष्ट्रीय बायलैटरल रिलेशंस है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा ये जानना जरूरी है। तो आप देखिएगा ministry of earth science Kiren Rijiju जो है वो भारत को रिप्रेजेंट करेंगे। स्वेरिंग इन सेरेमनी होता है जहां पे ओथ लिया जाता है, जहां पे एक तरीके से शपथ ली जाती है। मालदीव में जो नए प्रेसिडेंट है मोहम्मद मुइजू अभी इलेक्ट हुए वहां पे, और फ्राइडे को ऐसा कुछ होने वाला है, वहां पे हमारे किरेन रिजिजू जाएंगे। इसके पहले जो प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए थे उनके स्वेरिंग इन सेरेमनी में हमारे प्रधानमंत्री गए थे। क्यों गए थे इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि अभी जो प्रेसिडेंट चुन के आए हैं वो कहां से आए हैं, तो आप देखिएगा कि अभी जो चुन के आए हैं वो बेसिकली अब्दुल्ला यमीन के पॉलिटिकल एसोसिएशन से निकल के आए हैं। अब ये अब्दुल्ला यमीन जो है जब वहां पे प्रेसिडेंट थे तो उन्होंने प्रो चाइना पॉलिसी को अपनाया था। मतलब आप देखिएगा तो भारत से उनका संबंध उतना अच्छा नहीं था जितना चाइना से था। भारत से उनका संबंध उतना अच्छा नहीं था जितना चाइना से था। लेकिन जब प्रेसिडेंट सोहिल आ गए थे, प्रेसिडेंट सोहिल का सोली कब आए थे, तो इसके जस्ट पहले आए थे, तो उनका जो पॉलिसी था वो था प्रो इंडिया। उनका पॉलिसी क्या था, वो प्रो इंडिया था। अब क्योंकि ये जो नए वाले प्रेसिडेंट हैं वो वापस से उस विंग से आ रहे हैं जो प्रो चाइना को सपोर्ट कर रहा है, है ना, या मीन्स एडमिनिस्ट्रेशन के से निकल के आ रहा है जो कि प्रो चाइना को सपोर्ट कर रहा है, तो ये देखना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा कि अब जो मालदीव में पॉलिसी बन रही है, क्योंकि इनके इलेक्ट होने के बाद ही इन्होंने ये कह दिया है, किसने इलेक्ट करने के बाद कह दिया, जो हमारे मोहम्मद मुइज़्ज़ू हैं, इनके इलेक्ट होने के बाद ही इन्होंने कह दिया है कि जो इंडियन आर्मी जो वहाँ पे पोस्टेड है मालदीव्स में, उनको जाने के लिए कह दिया कि भैया ठीक है, अब आप यहाँ से जा सकते हैं, अब आपको यहाँ पे रहने की जरूरत नहीं है। और उसके पीछे का लॉजिक इन्होंने ये दिया है कि ऐसा नहीं है कि अगर हम भारतीय आर्मी को यहाँ से जाने के लिए कह रहे हैं तो हम किसी दूसरे देश के आर्मी को बोलेंगे कि आप यहाँ पे आ जाइए और हमें प्रोटेक्शन दीजिए। हम बस अब ना प्रो चाइना बात करेंगे ना प्रो इंडिया बात करेंगे, हम बस अपने कंट्री के बारे में बात करेंगे। तो ये था पूरा जानकारी। ये वो कह रहे हैं कि अब हम मालदीव्स फर्स्ट पॉलिसी की बात करेंगे, ना इंडिया फर्स्ट पॉलिसी की बात करेंगे, ना चाइना फर्स्ट पॉलिसी की बात करेंगे। आप दोनों में से किसी को कुछ खास सपोर्ट करने वाले हैं नहीं, ना आप दोनों से बहुत ज़्यादा फेवर लेने की उम्मीद में। अब आगे क्या होगा ये तो पता नहीं, बट अभी वो क्या कह रहे हैं कि अभी हम मालदीव्स फर्स्ट पे फोकस करेंगे। जैसे बहुत सारे कंट्रीज होते हैं वो अब अमेरिका फर्स्ट, इंडिया फर्स्ट, तो ये भी बोल रहे हैं कि हम भी मालदीव फर्स्ट पे फोकस करेंगे, अपने आप को डेवलप करने की कोशिश करेंगे, अपने आप को थोड़ा ज़्यादा डेवलप कंट्री या फिर जो भी कहिए अपने आप को पावरफुल बनाने की कोशिश करेंगे। ये पूरी जानकारी थी, ये पूरा खबर था। तो इसका क्या प्रभाव पड़ता है अगर आगे भारत और मालदीव के बीच में कोई बायलैटरल टॉक होता है, उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका, बहुत इंटरेस्टिंग होगा इसको जानना, इसीलिए मैंने आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड दे दिया। अब ये देखिए, इसके बारे में हम बहुत बार चर्चा कर ही रहे हैं कि जो फूड प्राइसेस है उसका दाम जो है वो एक तरीके से बढ़ रहा है, उस पर कंट्रोल नहीं कर पा रही है आरबीआई। बाकी सब जगहों पे तो आपने देखा होगा, डब्ल्यूपीआई के बारे में हमने बात की थी, सीपीआई के बारे में बात की थी, उन सबों पे कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन उन सब में भी जो वॉलेटिलिटी है, मतलब जो एक तरीके से जो नियंत्रण नहीं हो पा रहा है, वो इसीलिए हो पा रहा है क्योंकि जो फूड लाइन है, जो सब्जियों का दाम है, जो चावल का दाम है, जो अनाजों का दाम है, उस पर कोई खास नियंत्रण है नहीं, वो उसका डिमांड इतना ज़्यादा हो गया कि वो बढ़ते जा रहा है। तो आरबीआई ने अभी इन्फेसाइज किया है, बताया है commitment to align headline inflation. Headline inflation के बारे में हमने बात कर रखी है, अगर आपको याद है तो बताइएगा।
उन्होंने कहा है कि जो हेडलाइन इन्फ्लेशन है, मतलब जो सीपीआई है एक तरीके से, उसको हम लोग चार परसेंट के आसपास रखेंगे, ऐसा उन्होंने टारगेट दिया है। बट क्योंकि फूड प्राइस का दाम भाई बढ़ रहा है, सब्जियों के दाम बढ़ रहे हैं, चावल वावल सबके दाम बढ़ रहे हैं, तो इसको कंट्रोल कर पाना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। क्योंकि आप देखिएगा प्याज के दाम बढ़ चुके थे, कुछ दिन पहले टमाटर के भाव बढ़े हुए थे, अनाज तेल वगैरह इन सब चीज़ों का दाम जो है वो बढ़ा हुआ है। इसके कारण जो हो रहा है लास्ट दो महीने से आरबीआई उस तरीके से जिस तरीके से उसको कंट्रोल करना चाहिए इन्फ्लेशन, वो कर नहीं पा रहा है। अब इन्फ्लेशन ट्रेंड क्या चल रहा है, तो अराउंड इन्फ्लेशन रीडिंग जो है वो फोर जो अराउंड फोर पॉइंट नाइन परसेंट होना चाहिए था, जो सितंबर में था, वो फाइव परसेंट हो गया, मतलब बढ़ गया है एक तरीके से। और एवरेज जो है वो सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट था, मतलब पिछले साल थोड़ा ज़्यादा था बट अभी थोड़ा सा कम आया है। बट क्योंकि हमको चार परसेंट लाना है और अभी भी ये फोर पॉइंट नाइन परसेंट पे है, मतलब एक परसेंट इन्फ्लेशन ज़्यादा है। अब आपको लग रहा होगा कि एक परसेंट से क्या ही हो जाएगा, बट ये एक परसेंट अगर आप पूरे इंडिया का जीडीपी पे अगर आप कंपेयर कीजिएगा तो ये लाखों करोड़ों रुपए में आ सकता है, इसलिए बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो ये सारा चीज़ था। लेकिन हमको यहाँ पे समझना है कि भाई हेडलाइन इन्फ्लेशन होता क्या है। थोड़ा हेडलाइन इन्फ्लेशन के बारे में देख लेते हैं, हमने पहले भी बात की थी। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन जो है वो ओवरऑल इन्फ्लेशन रेट के बारे में बात करता है। ओवरऑल इन्फ्लेशन रेट जो कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में आता है, और हमने को पता था कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में हम लोग फूड चीज़ को भी ऐड करते ही हैं। हमने एक डिफरेंशिएशन देखा था होलसेल प्राइस इंडेक्स के बारे में और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के बारे में। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन इसी को कहते हैं जहाँ पे हम सारी चीज़ों को इकट्ठा करते हैं और सारी चीज़ों का एक तरीके से पैमाना तय करते हैं और उसको हमको कंट्रोल करना है। बट चूंकि फूड प्राइसेस के दाम बढ़ रहे हैं, उसको भी इस तरीके से कंट्रोल नहीं किया गया है, तो अभी जो आरबीआई है जो चार परसेंट का उसका टारगेट है वो एक तरीके से कंट्रोल नहीं हो पाया है। यही थी पूरी खबर आरबीआई से रिलेटेड और इन्फ्लेशन से रिलेटेड। मुझे लगता है इन्फ्लेशन से रिलेटेड और भी खबर जो है आपके पास आता रहेगा और उसी तरीके से हम उसको डिस्कस करते रहेंगे। अब देखिए ये वाला जो न्यूज़ है जिसके बारे में मैं आपसे स्टार्टिंग में बात कर रहा था, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। बेसिकली क्या कहा जा रहा है कि आरबीआई ने रिस्क वेटेज जो एसेट है वो हंड्रेड परसेंट से बढ़ा के एनबीएफसीज और बैंक के लिए एक सौ पच्चीस परसेंट कर दिया गया है। इसको आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर बैंक किसी इंसान को सौ रुपये का लोन देता है तो उस बैंक के पास सौ रुपये का बैकअप होना चाहिए कि अगर वो इंसान डिफॉल्ट कर जाए तो बैंक फिर उस चीज़ को भरपाई कर सकती है। बट अब क्या कर दिया गया है, बैंक्स वगैरह को बोल दिया, क्योंकि आप देखिएगा बहुत आसानी से ना बहुत सारे ऐप्स आ गए हैं, बैंक भी आसानी से आपको लोन देना शुरू कर दिया है। तो अगर मार्केट में लोन बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो लोगों के पास पैसा बहुत ज़्यादा हो जाएगा, और आपके पास जब पैसा बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो आप खर्च बहुत ज़्यादा कीजिएगा, एक सीमित से ज़्यादा खर्च कीजिएगा, और जब खर्च करने लगिएगा तो मार्केट में जो मनी का सर्कुलेशन है वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा, और जब मार्केट में मनी का सर्कुलेशन बढ़ जाएगा तो आप देखिएगा उससे महंगाई आ सकती है, उससे इन्फ्लेशन आ सकता है। तो कहीं ना कहीं उसी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई ने अब आदेश दिया है कि भाई ऐसा है कि हंड्रेड परसेंट से बढ़ा के जो हमारा वेटेज था, रिस्क वेटेज था, उसको हम एक सौ पच्चीस परसेंट कर रहे हैं। मतलब अब आपको लोन देने से पहले बैंक को जो पहले सुनिश्चित करना था कि उसके पास सौ रुपये है कि नहीं सरप्लस में, अब उसको ये सुनिश्चित करना पड़ेगा कि उसके पास एक सौ पच्चीस रुपये है या नहीं। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें आपसे एग्जामिनेशन में इनडायरेक्टली पूछी जा सकती है कि अगर आरबीआई इस चीज़ को बढ़ा रहा है तो उसके इन्फ्लेशन पे क्या रेट पड़ेगा, उससे हमारे इंटरनेशनल ट्रेड पे क्या रिलेशन पे, इंटरनेशनल ट्रेड पे क्या असर पड़ेगा। इन सारी चीज़ों को आप एक तरीके से अपने दिमाग में कैलकुलेट कर सकते हैं, आप सोच सकते हैं अगर आपने इस चीज़ों को ठीक से पढ़ा है। हुआ क्या है, थोड़ा खबर को देख लेते हैं। तो बजाज फाइनेंस, आपने नाम तो सुना ही होगा, वो ईएमआई कार्ड वगैरह, ई कॉमर्स वगैरह कार्ड वगैरह बहुत सारे चीज़ों को दे रहा था। जो क्रेडिट कार्ड था उसको बोल दिया कि भाई अब आप देना, इसको बंद कीजिए, इसको रिस्ट्रिक्ट कर दिया है बजाज को। क्यों कर दिया है भाई? तो आरबीआई ने कंसिस्टेंटली रेज किया concern about expanding unsecured loan books of certain regulated entities. मतलब जो लोन दे रहे हैं वो अनसिक्योर्ड है, आपको लोन दे तो, दे तो दिया बट उसकी रिकवरी कैसे होगी? अब क्या होता है, कोई इंसान जाता है किसी दुकान पे और वो एक मोबाइल ले लेता है। सपोज कीजिए आपके पास उतनी इनकम नहीं है और आप किसी दुकान पर जाके अपने एप्पल का या सैमसंग का एक महंगा सा फ़ोन ले लिया, बट अब आप किसी दुकान में देखिएगा वहाँ पे आपको इंटरेस्ट भी बहुत कम चार्ज ले रहे हैं, वो प्रोसेसिंग फ़ी भी बहुत कम होता है, तो कोई भी इंसान जाता है और मोबाइल ले लेता है, बट उस इंसान के पास उतनी इनकम है या नहीं है, तो ये आपका अनसिक्योर्ड लोन हो गया क्योंकि आपने एक तरीके से ठीक से चेक नहीं किया। बट उसी की जगह के अगर आप क्या देते हैं, अगर आप होम लोन देते हैं या किसी तरह का कोई प्रॉपर्टी का लोन दे देते हैं तो एक सिक्योर्ड लोन के कैटेगरी में आता है। हम लोग बहुत बार देखते हैं कि बहुत सारे लोग अपने गोल्ड के ज्वेलरी या अलग गोल्ड के जो ऑर्नामेंट्स होते हैं उसको बैंक में जाके जमा करते हैं और उसके बिहाफ पे लोन लेते हैं, तो उसको हम सिक्योर्ड लोन कहते हैं। क्योंकि अगर आप डिफॉल्ट कर गए, अगर आपने वो पैसा नहीं दे नहीं दिया बैंक को टाइम पे, तो बैंक क्या करेगी, आपका जो सामान है, आपका घर है, उसको एक तरीके से वो बेच के वो पैसे को रिकवर कर सकती है। आपका जो गोल्ड का इक्विपमेंट है, जो ज्वेलरी है, उसको बेच के वो पैसे को रिकवर कर सकती है। बट जो अनसिक्योर्ड लोन होता है, जैसे पर्सनल लोन हो गया आपका, अगर आप नहीं दे पाए तो बैंक क्या करेगी, कुछ नहीं कर पाएगी उस टाइम पे। बस यही होता है कि आप देखिएगा बहुत बारी आपको एक तरीके से हरास किया जाता है, आपको प्रताड़ित किया जाता है अलग अलग तरीकों से, यही उसके पास बचता है ऑप्शन। तो आरबीआई ने क्या बोला है कि भाई हम कंज्यूमर क्रेडिट इशू जो करते हैं एनबीएफसी को, वो 25 परसेंट बढ़ा दे रहे हैं। अब आपको 100 परसेंट की जगह 25 परसेंट रखना पड़ेगा। कमर्शियल बैंक के, के पास अभी जो है वो करेंटली कमर्शियल कंज्यूमर क्रेडिट जो था वो 100 परसेंट था, बट अब इसको बढ़ा दिया गया है। ये पूरी चीज़ थी। अब यहाँ पे देखिए कि जो the risk weightage increases applies to consumer credit exposures on commercial banks और एनबीएफसी, मतलब जो न्यू लोन लग रहा है, जो कंज्यूमर लोन, जो नया लोन अब असाइन होगा, पहले जो हो गया उसकी बात नहीं कर रहे हैं, बट अब जो असाइन होगा वो 125 परसेंट पे होगा। लेकिन इसमें सारे लोन नहीं किए जाते हैं कवर, जैसे कि हाउस लोन मैंने आपको बता दिया क्योंकि ये सिक्योर होता है, एजुकेशन लोन, व्हीकल लोन और loan secured by gold and gold jewellery. तो मतलब गोल्ड वोल्ड रख के अगर आप ऐसा कोई लोन ले रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। बैंक अभी भी हंड्रेड परसेंट अपने पास डिपॉजिट रख के, मतलब अपना जो उसका बैलेंस शीट होता है उसमें वो कोशिश करके 125 परसेंट ना करके 100 परसेंट पे ही वो अभी आपको लोन दे सकता है। बट जो अनसिक्योर्ड लोन है उसमें आपको ये चीज़ करनी पड़ेगी। एनबीएफसी के लिए क्या है देख लेते हैं। तो for NBFC consumer credit exposure जो लोन है, जो आप ये अगर इन जगहों पे लोन अगर आप दे रहे हैं इसको हटा दीजिए तो उसको भी अब 125 परसेंट कर दिया जाएगा, जो कि अभी 100 परसेंट था। मतलब जो सिक्योर लोन है बस उसको हटा दीजिए, तो सारे अनसिक्योर्ड लोन पे अब अगर कोई एंटिटी आपको लोन दे रही है तो उसको खुद पे पहले एक सौ पच्चीस रुपये का रिजर्व रखना पड़ेगा और तभी जाके आपको हंड्रेड रुपीज़ का वो लोन एक तरीके से दे पाएगी। तो आप देखिएगा कुछ टाइम में, मतलब अभी तो नहीं बट क्योंकि अभी पॉलिसी आई है तो कुछ टाइम पे हो सकता है लोन मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाए। जिस हिसाब से अभी बहुत सारे ऐप्स आप देख रहे हैं बढ़ते चले जा रहे हैं, ऐप्स आपको लोन पे लोन दिए जा रहे हैं, हो सकता है इस पर थोड़ी लगाम लगे। ये आने वाले टाइम में देख सकता है। अब ये सारा चीज़ था जो मैंने आपको बता दिया। कंज्यूमर क्रेडिट एक्सपोजर क्या होता है इसको मैंने आपको समझा दिया, पर्सनल लोन क्या होता है, ठीक है, क्रेडिट कार्ड्स क्या होता है, इंस्टॉलमेंट लोन क्या होता है, इन सारी चीज़ों पे आपको जो अब 125% का बैलेंस बैंक को रखना पड़ेगा, उसके पहले ये 100% था। यही सारी चीज़ें मैंने आपको एक तरीके से एक्सप्लेन कर दी। हमने पीडीएफ में इसको लिख भी दिया है, अगर आप चाहें तो इसको पढ़ सकते हैं एक बार अच्छे से और बेहतर से इस टॉपिक को समझने के लिए, अपने आंसर्स में इसको इंक्लूड करने के लिए। ये जो सारे टॉपिक्स हैं जिसको आप अभी आप पढ़ रहे हैं, ये डायरेक्टली आपसे सवाल में नहीं पूछे जाते। इनका आपसे रिवर्स मैकेनिज्म पूछा जा सकता है कि अगर आरबीआई है वो इस तरीके से अगर रेपो रेट को, रिवर्स रेपो रेट को या फिर बैंकिंग फाइनेंस में किसी चीज़ को बढ़ा रही है, किसी चीज़ को घटा रही है, तो हमारे इकोनॉमी पे उसका क्या असर पड़ेगा, क्या महंगाई घटेगी, क्या महंगाई बढ़ेगी, अगर महंगाई बढ़ेगी तो जो हमारा इंपोर्ट है उस पर क्या असर पड़ेगा, जो हमारा एक्सपोर्ट है उस पर क्या असर पड़ेगा, अगर मार्केट में जो रुपीज़ के नोट है वो बहुत ज़्यादा हो गए तो उससे जो हमारा रुपी का वैल्यू है इंटरनेशनल ट्रेड में वो बढ़ेगा या घटेगा। इन सारी चीज़ों पर आपको अच्छे से पढ़ना चाहिए। जब भी आप इस तरह का न्यूज़ आर्टिकल कोई भी पेपर में कवर कर रहे हैं या पढ़ रहे हैं तो आप इन तरह स्टैटिक इन्फॉर्मेशन को, जैसे अगर आप आपने इसको पढ़ा तो पूरे मनी सप्लाई को जाके आप, अगर आपने इकोनॉमी अपना खत्म कर लिया है तो पूरे मनी सप्लाई को जाके एक बार देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। पूरा बैंकिंग सिस्टम को एक बार देख लीजिए, क्योंकि ये न्यूज़ जो है वो बहुत प्रोमिनेंट हो सकता है आपके प्रीलिम्स के एग्जामिनेशन से भी। तो आप इस टॉपिक को जाके एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए, पूरे मनी सप्लाई को पढ़ लीजिए, रेपो रेट को पढ़ लीजिए, रिवर्स रेपो रेट को पढ़ लीजिए, सारी चीज़ों को पढ़ लीजिए। ये भी देख लीजिए कि एनबीएफसी क्या क्रेडिट कार्ड इशू कर सकते हैं, कौन से ऐसे एंटिटीज़ हैं जो क्रेडिट कार्ड इशू करते हैं, कौन से ऐसे एंटिटीज़ हैं जो क्रेडिट कार्ड इशू नहीं करते हैं, स्मॉल फाइनेंस बैंक क्या होता है। इन सारी चीज़ों को जब भी आपको कोई ऐसा न्यूज़ मिले तो आप तुरंत ही उसको कवर कर लीजिए। अब देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। इंपॉर्टेंट ये था कि इंडिया ने थोड़ा विंडफॉल टैक्स, विंडफॉल जो टैक्स है जो लग रहा है आपके कच्चे तेल पे और डीजल पे, उसको कम कर दिया गया है। ठीक है, कितना कम कर दिया गया है, तो कट कर दिया गया है अराउंड इसको सिक्सटी रुपीज़ सिक्सटी थ्री हंड्रेड करोड़ के आसपास जो था उसको शायद कम कर दिया गया है। पहले ये 9,800 था जो कि उसको कम कर दिया गया है हर एक टन पे। मतलब अगर आप एक टन तेल को इंपोर्ट कर रहे हैं तो पहले आपको देना पड़ रहा था नौ हज़ार आठ सौ रुपये, जिसको कम करके छः हज़ार तीन सौ रुपये कम कर दिया गया है। अब बेसिकली विंडफॉल टैक्स होता क्या है ये आपके लिए जानना ज़्यादा ज़रूरी है। ये डेटाज मुझे पता है याद रखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, बट विंडफॉल टैक्स क्या होता है, तो विंडफॉल टैक्स ऐसा टैक्स होता है जिसको इम्पोज किया जाता है सरकार के द्वारा एक ऐसे सिचुएशन में जब आपको अनएक्सपेक्टेड प्रॉफिट हो रहा हो, वो प्रॉफिट आपके, आपने उस प्रॉफिट के लिए मेहनत नहीं किया हो। एक सिनेरियो को समझते हैं। सपोज कीजिए रशिया यूक्रेन का वॉर चला, रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ, बहुत टाइम तक हुआ, अभी भी चल ही रहा है, इसका कोई कंक्लूजन तो निकला नहीं है अभी। अब इसके कारण क्या हुआ, जो क्रूड ऑयल थे इनके दाम बढ़ गए, पेट्रोल के दाम बढ़ गए, डीजल के दाम बढ़ गए। अब जब भी किसी चीज़ का दाम बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है कंपनियों को प्रॉफिट होगा। तो ये रशिया यूक्रेन के वॉर के कारण अगर प्रॉफिट इंडियन कंपनीज को हो रहा है तो गवर्नमेंट ने बोला कि इस चीज़ के लिए आपने कोई सडन मेहनत नहीं की, आपने कोई कोई अलग स्ट्रैटेजी नहीं बनाई, ये एक ऐसा प्रॉफिट है जो आपने मेहनत करके नहीं कमाया है तो इस पर आपको एक टैक्स देना पड़ेगा, वही टैक्स जो है आपको देना पड़ रहा था। तो यही अनएक्सपेक्टेड जो है विंडफॉल है, यही टैक्स कंट्रीब्यूट करती है ऑन ग्रेटर पब्लिक गुड के लिए, जिसको बाद में यूज़ कर सकती है सरकार किसी स्पेसिफिक इकोनॉमिक कंसर्न के लिए। क्योंकि आप देख लीजिए, हो सकता है क्योंकि पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ जाएँ, तो अगेन आपको पता है कोर इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन में ये चीज़ें ऐड ही करेंगी, तो जब इन्फ्लेशन ऐड करेंगी तो हो सके लोगों के पास पैसा कम हो जाए, तो गवर्नमेंट जो आपसे ये टैक्स वसूल रही है इसको वेलफेयर स्कीम्स में इंप्लीमेंट कर सकती है। ये था पूरा मामला आपका विंडफॉल टैक्स का। तो ये जो हमारे प्रमुख खबरें थी जिनके बारे में मैं आपको बता रहा था, हमने अभी क्या क्या डिस्कस कर लिया, एक बार थोड़ा उसको देख लेते हैं। एक टॉपिक अभी भी बच रहा है, उसको हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो हमने यूएनएससी का जो इशू था, जो मुद्दा था, उसको डिस्कस कर लिया। बिग कैट स्पीसीज का जो मुद्दा था उसको भी डिस्कस कर लिया। वैक्सीन कैसे अप्रूव हुआ, कैसे बना, क्या होता है वैक्सीन, चिकनगुनिया कौन से वायरस से होता है, कौन से मस्कीटो ब्रीड से होता है, इसको डिस्कस कर लिया। म्यांमार में जो मिलिट्री शेल हो रहा है राखीने टाउन में, उसके बारे में डिस्कस कर लिया। आ, जो रोहिंग्या कम्युनिटी है उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी इकट्ठा कर ली, कब से वो पलायन कर रहे हैं, कैसे वो दुनिया के विश्व के सबसे बड़े डिस्प्लेस्ड कम्युनिटी बनते जा रहे हैं। क्रायोजेनिक जो हमारा इंजन था एल वी एम थ्री, इसके बारे में डिस्कस कर लिया। बच क्या रहा है तो अब देखिएगा, इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम से लेकर के एक जो जानकारी है वो बच रही है। ये थोड़ा लंबा चीज़ है क्योंकि इस पर अभी डिबेट चल रहा है, बहुत सारे जो एडिटोरियल्स है वो आ रहे हैं। तो चलिए थोड़ा सा हम जो है ना एडिटोरियल बॉन्ड स्कीम को भी समझने की कोशिश करते हैं। आइए जानते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को। तो ये जो आर्टिकल है मैंने इकोनॉमिक टाइम्स उठाया है, इसको हम थोड़ा समझते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड होता क्या है। तो electoral bond interest free bond होता है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है। सपोज कीजिए मुझे किसी पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग करना है, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो सकती है, ए बी सी, किसी को भी मुझे फंडिंग करना है, तो मैं जाऊंगा एसबीआई में, मुझे इनको पैसा देना होगा, पहले अपना के वाई सी वगैरह कराना होगा, मतलब अपना आइडेंटिफिकेशन दूंगा, आधार कार्ड, पैन कार्ड, जो भी ये मांगेंगे। उनके बाद इनसे मैं एक बॉन्ड लूँगा, और बॉन्ड को मैं चाहूँ तो पार्ट, ए पार्टी, बी पार्टी या सी पार्टी, किसी को भी जाकर वो कैश ना दे करके मैं ये बॉन्ड दे दूंगा। फिर वो पार्टी जो है आएगी, एसबीआई को वो बॉन्ड देगी और जो कैश डिपॉजिट है वो ले लेगी। ये इतना सिंपल दिखने में लग रहा है, बट ये इतना सिंपल है नहीं, इसके बहुत सारे इश्यूज हैं, बहुत सारे मायने हैं, उसको हम थोड़ा समझते हैं और कैसे ये डेमोक्रेसी के लिए बहुत अच्छा नहीं है उसको भी जानने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, जो बॉन्ड है वो या तो आपको हज़ार के फॉर्म में मिल जाएंगे, मतलब आपको मिनिमम हज़ार रुपये देना पड़ेगा, दस हज़ार रुपये देना पड़ेगा, एक लाख देना पड़ेगा, दस लाख देना पड़ेगा और एक करोड़, मतलब एक करोड़ तक का भी बॉन्ड आपको मिल सकता है। आप सोचिए कोई आम आदमी, अभी जिस हिसाब से महंगाई चल रही है, कौन सा आम आदमी जिस, जिसके पास एक करोड़ रुपए और वो अपने पसंदीदा पॉलिटिकल पार्टी को जाकर के देगा। और आप एक हाल में ही रिपोर्ट आई थी कि मोर देन 68% जो बॉन्ड है वो एक करोड़ के डिनोमिनेशन में लॉन्च किए गए हैं, मतलब अड़सठ परसेंट जो बॉन्ड इशू किए जा रहे हैं वो एक करोड़ रुपए के आसपास का है। ये आपको बेसिक कंसर्न आगे देखने को मिलेगा।
ठीक है। द पॉलिटिकल पार्टी इसको इनकैश करा सकती है पंद्रह दिन या एक महीने का टाइम है, अगर उसमें वो इनकैश नहीं कराती है तो ये सारा पैसा है जो प्रधानमंत्री रिलीफ फंड में चला जाता है, उसमें जाकर के फिर इसको खर्च किया जाता है। तो ये था इलेक्टोरल बॉन्ड। अब देखिए होता क्या है, तो सबसे पहले क्या होता है कि जो नेम है और इन्फॉर्मेशन है, जो डोनेट कर रहा है, जो इंसान, अगर मैं डोनेट कर रहा हूँ तो मेरा नेम और भी जानकारी, कहाँ रहता हूँ, कितना कमाता हूँ, हो सकता है इन सारी चीज़ों को वो लोग इकट्ठा कर लेती है। एक और यहाँ पे देखिएगा, ये चीज़ देखिए, एक इंसान कितना भी इलेक्टोरल बॉन्ड ले सकता है, करोड़ों खरबों अरबों जितना चाहे वो ले सकता है। तो आप देखिए कि अगर मुझसे पूछा ही नहीं जा रहा कि मैं पैसे कहाँ से ला रहा हूँ और कितना भी ले सकता हूँ और किसी पॉलिटिकल पार्टी को जाकर के वो पैसे दे दूंगा, तो आपको क्या लगता है ये ब्लैक मनी को एक तरीके से बढ़ावा दे रहा है कि नहीं दे रहा है? एक सॉरी, ब्लैक मनी जो आपके सिस्टम में है वो एक तरीके से बढ़ रही है, क्योंकि कोई कंट्रोल ही नहीं है इस पर। कोई भी इंसान चाहे कितने का भी बॉन्ड ले सकता है, उससे पूछा ही नहीं जाएगा। अगर मुझसे पूछा जाएगा कि आप ये इतना बॉन्ड कहाँ से ला रहे हैं, इतना पैसा कहाँ से ला रहे हैं, तब तो प्रॉब्लम होगा, क्योंकि आप मुझे दे रहे हैं तो इसका मतलब जो ब्लैक मनी उसको इंजेक्ट कर सकते हैं। और इसको लाने के लिए गवर्नमेंट ने कुछ अमेंडमेंट लाए थे, जो कि इलेक्टोरल बॉन्ड को अगर लाना था तो उसको कुछ अमेंडमेंट लाए थे। वो अमेंडमेंट क्या थे थोड़ा देख लीजिए। अगर इसको मैं थोड़ा सा ना जूम कर देता हूँ, ये थोड़ा छोटा है, चलिए यहीं से समझने की कोशिश करते हैं एक बारी। तो कुछ अमेंडमेंट जो है सरकार लेके आई थी, जैसे कंपनीज एक्ट अमेंड की थी, इनकम टैक्स अमेंड की थी, foreign contribution regulation act amend की थी और फाइनेंशियल एक्ट अमेंड की थी। यहाँ पे एक कैच ये भी है कि अब पहले क्या होता था, पहले ये समझ लीजिए कि ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू जो है वो किस किस पार्टी को जो है एक तरीके से वो मिल सकता है, डोनेशन मिल सकता है। तो वो सारी पॉलिटिकल पार्टीज जिन्होंने एटलीस्ट एक परसेंट वोट जो है वो रिसेंट लोकसभा में अगर उनको मिला होगा एक परसेंट, तो वो इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू उनको वो मिल सकता है, चंदा मिल सकता है, वरना बाकी जो पार्टीज हैं उनको नहीं मिल सकता है। ठीक है, अब देख लेते हैं पॉलिटिकल पार्टी। अब यहाँ पे देख लीजिए इन सबसे जो इलेक्टोरल बॉन्ड है इससे प्रॉब्लम क्या है। सबसे पहले आपका जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है, आपकी, आप ये नहीं पता कर सकते, आप किसी पॉलिटिकल पार्टी से पूछ नहीं सकते कि अगर आपके पास कोई अमाउंट, मान लीजिए सिक्सटी थ्री थाउजेंड करोड़ का चंदा आया, किसी किसी कंपनी ने आपको दिया होगा, किसी इंडिविजुअल ने दिया होगा, इतना दिया, आप नहीं पूछ सकते कि भाई ये चंदा आपको कहाँ से आया है, कौन दिया है भाई, उस आदमी का नाम बताइए, उस आदमी का इनकम डिस्क्लोज कीजिए। क्योंकि जाहिर सी बात है अगर आप इतना पैसा ले रहे हैं और आप अगर चुन के आइएगा पार्टी में तो ऐसा थोड़ी कि आप इनके लिए काम नहीं कीजिएगा, कीजिएगा ही कीजिएगा। तो आपके जो राइट टू इन्फॉर्मेशन है वो आपको बताएंगे नहीं। इससे रिलेटेड अभी हाल में सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट चल रही है, जो हियरिंग चल रही है, उस पर हमारे जो सरकार के सोलिसिटर जनरल उनका कहना है कि जनता को कोई ऐसा जानने का हक वक है नहीं। तो अब ये तो भाई जजमेंट आएगा तब पता चलेगा कि क्या हमारा हक है कि नहीं जानने का, वो तो सुप्रीम कोर्ट ही बता पाएगी, हम तो कह नहीं सकते। तो सबसे पहले आपका violation to right of information है। Enable backdoor lobbying. Backdoor lobbying का मतलब क्या हुआ कि कोई बिजनेसमैन है ए, वो पार्टी बी के पास गया, उसको बोला कि हम आपको हंड्रेड करोड़ का चंदा दे रहे हैं, आप इलेक्शन जीत जाइएगा तो हमको माइनिंग का ऑप्शन में हेल्प कर दीजिएगा थोड़ा सा। तो जाहिर सी बात है जब ये पार्टी जीतेगी इलेक्शन तो उसको हेल्प कर देगी, तो ये बैकडोर लॉबिंग में हेल्प कर सकता है। शेल कंपनीज, अब देखिए पहले क्या था ना कि अगर कोई फॉरेन कंपनी को आपके यहाँ इन्वेस्ट करना है, किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन देना है, तो आपके यहाँ उसका एक ऑफिस तो होना ही चाहिए, और मिनिमम ये भी था कि मिनिमम टर्नओवर होना चाहिए, और आप अपने एक परसेंट टर्नओवर से ज़्यादा और कुछ प्रॉफिट अगर आप अर्न कर रहे हैं तभी आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को चंदा दे सकते हैं। बट अब इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू अगर कोई बाहर की कंपनी है जिसका नाम बस रजिस्टर्ड होना चाहिए इंडिया में, वो भी चाहे तो किसी पॉलिटिकल पार्टी को कितना भी चंदा दे सकती है, भले वो प्रॉफिट कमा रही हो नहीं कमा रही हो। अगर मान के चलिए कोई कंपनी है उसका प्रॉफिट अगर एक रुपया भी है ना तो हंड्रेड करोड़ का भी चंदा दे सकती है। कोई इनकम टैक्स एक्ट, कोई टैक्स इवेजन, कोई टैक्स वैक्स नहीं लगेगा। तो आप देख लीजिए कितना ओपेक ट्रांसफर मतलब एक सिस्टम है जहां आपको कुछ पता ही नहीं चल रहा है कि पैसा कहां से आ रहा है, किस पार्टी को जा रहा है, क्यों जा रहा है, कितना अमाउंट में जा रहा है। बस अमाउंट आपको डिस्क्लोज कर दिया जाएगा, बट पैसा कहाँ से आ रहा है इसके बारे में कुछ पता नहीं चलेगा। करप्शन को प्रमोट करेगा, जाहिर सी बात है जब आपको ये सारी चीज़ें पता ही नहीं है कि पैसा कहाँ आ रहा है, कहाँ जा रहा है, कौन से पॉलिटिकल पार्टी को क्यों दिया जा रहा है, तो करप्शन तो प्रमोट होगा ही। और सबसे जो बड़ा इशू यहाँ पे है कि जो भी बड़े पार्टी है उनको तो पॉलिटिकल फंडिंग आसानी से मिल जाएगी, उनको तो इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू फंडिंग मिल जाएगी। बहुत बहुत सारी जो स्टेट पार्टीज है, जो छोटी पार्टियां हैं, जो एक तरीके से कंटेस्ट करना चाहती है इलेक्शन, उनको इलेक्टोरल बॉन्ड के थ्रू फंडिंग मिलेगी ही नहीं, उनको फंडिंग नहीं मिलेगी, उनको वही पुराना तरीका अपनाना पड़ेगा। और एक आप ये देखिएगा, क्योंकि सारे डिटेल्स एसबीआई के पास है, मतलब आप चाहें या हम चाहें या कोई और अन्य पॉलिटिकल पार्टी चाहे तो वो नहीं पता कर पाएगी कि कौन से इंसान ने यहाँ पे इलेक्टोरल बॉन्ड लिया और किस पार्टी को दिया, किस पार्टी को, पार्टी ए को दिया या बी को दिया या सी को दिया, हमें नहीं पता। बट एसबीआई को तो सारा पता है। तो जो भी एंटिटी, जो भी गवर्नमेंट एसबीआई को कंट्रोल कर रही होगी वो जान सकती है कि भाई अगर पार्टी ए है, इसने आपसे चंदा लिया और ठीक है, मतलब कोई कंपनी ए है उसने इस पार्टी को चंदा दे दिया, तो हो सकता है उस कंपनी के खिलाफ वो काम कर सकती है कि भाई तुमने हमको चंदा नहीं दिया, तुमने किसी और को चंदा क्यों दिया। तो ये सारे जो थोड़े कंसर्न्स हैं वो हमने देख लिया। ब्लैक मनी को रिड्यूस नहीं कर रहा है, अनफेयर शेयर होल्डर, मतलब बहुत सारे सोशल कंपनीज होते हैं, आपने देखे होंगे सिर्फ टैक्स बचाने के लिए बहुत सारी कंपनीज को बना दिया जाता है, वो सारे कंपनीज का आप यूज़ किया जा सकता है गलत तरीके से ब्लैक मनी को वाइट करने में इलेक्टोरल बॉन्ड्स के थ्रू। तो ये एक बैक चैनलिंग है जिसको हमने डिस्कस कर लिया पूरा का पूरा इलेक्टोरल बॉन्ड को। मैं कोशिश करूंगा कि अभी क्योंकि हमारी टीम थोड़ी और आने वाली है, दीपावली की छुट्टी चल रही थी तो कुछ और टीममेट्स आने वाले हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि इलेक्टोरल बॉन्ड को समझाने के लिए आपको एक डिटेल वीडियो दस मिनट का, पाँच मिनट का, क्योंकि ये इतना छोटा टॉपिक है नहीं और इसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा बैकड्रॉप समझना पड़ेगा कि इलेक्टोरल बॉन्ड का मुद्दा ये कितने पहले से चला आ रहा है, जब इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं था तब क्या प्रावधान थे, अब क्या प्रावधान है। बट मैं वेट कर रहा हूँ कि इसका एक बार जजमेंट आ जाए, कुछ दिन में इसके पास जजमेंट आने वाला है। सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो फैसला है उसको सुरक्षित कर लिया है, अभी सुनाया नहीं है। जब ये सुना देंगे तो हम इलेक्टोरल बॉन्ड पे पूरा स्कीम लेके आएंगे, क्योंकि ये आपका एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट इस बार हो सकता है, अगर प्रीलिम्स के लिए नहीं तो मेंस के लिए तो इंपॉर्टेंट हो ही सकता है। तो उस पर पाँच सात मिनट का या पंद्रह मिनट का जो भी टाइम लगेगा, हम बहुत सारे लिस्ट एनलिस्ट कर रहे हैं टॉपिक। इस महीने के लास्ट से हम कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी बहुत सारे टॉपिक, जैसे आपने अभी हमने कुछ दिन पहले भी बात की थी इन्फ्लेशन से रिलेटेड हम एक टॉपिक ला के देख सकते हैं, ठीक है। हम अगर इंटरनेशनल रिलेशन की बात करें तो यूएन से रिलेटेड जितनी बॉडीज़ हैं उनके भी हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे, उनसे रिलेटेड एक टॉपिक ला सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम करेंगे धीरे धीरे। फिलहाल हम आपसे बस यही रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। कमेंट सेक्शन का प्लीज़ यूज़ कीजिए।